नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज से झारखंड में lockdown शुरू। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने पूरे झारखंड में गुरुवार 22 अप्रैल की सुबह 6 बजे से 29 अप्रैल की सुबह 6 बजे तक के लिए lockdown लगा दिया है। सरकार ने इसे स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का नाम दिया है और सभी को इसका अनुपालन करने को कहा है। बता दें, इस दौरान आवश्यक वस्तुओं की दुकानें खुली रहेंगी और ऐसे व्यवसायों को भी जारी रखने का निर्देश दिया गया है जिससे सरकार को राजस्व प्राप्त होता है। हालांकि आम लोगों के आवागमन को नियंत्रित किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार 22 अप्रैल से मौसम फिर करवट लेगा। आगामी 26 अप्रैल तक आसमान पूरी तरह साफ रहने के आसार हैं। अधिकतम तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस से उनचालीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। बता दें, पिछले 24 घंटे में शहर का अधिकतम तापमान छत्तीस पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस रहा। वहीं न्यूनतम तापमान इक्कीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वैज्ञानिकों ने बताया है कि बदलते मौसम में थोड़ी सी भी लापरवाही भारी पड़ सकती है। कभी धूप, कभी बादल, कभी बारिश से आपके आसपास के वातावरण में बदलाव आ सकता है। आपकी सुरक्षा के लिए झारखंड में लगाया lockdown, मुझे क्षमा करें सीएम हेमंत। झारखंड में आज सुबह छह से उनतीस अप्रैल छह बजे तक lockdown लागू हो गया है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant soren ने lockdown लगाने के लिए झारखंड के लोगों से क्षमा मांगी है। सीएम ने कहा कि जिस तरह कोरोना वायरस संक्रमण विकराल रूप धारण कर चुका है, ऐसे में आमजनों की सुरक्षा के लिए यह सख्त निर्णय लेना पड़ा। कृपया राज्य सरकार और प्रशासन का सहयोग करें। सीएम हेमंत ने कहा कि इस विषम घड़ी में जरूरतमंदों को कोई दिक्कत न हो, इसका विशेष ख्याल रखा गया है। झारखंड में सेना संभाल सकती है कमान। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने राज्य में कोरोना संक्रमण के तेजी से बढ़ रहे मामले को लेकर बुधवार को वरीय सैन्य अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जिस तरह के हालात पैदा हो रहे हैं, उसमें सेना राज्य सरकार को सहयोग करे। झारखंड में सेना के अस्पतालों में मरीजों के इलाज की दिशा में पहल किया जाए। सेना और जनभागीदारी से ही कोरोना पर प्रभावी नियंत्रण स्थापित किया जा सकता है। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में रांची, जमशेदपुर, धनबाद समेत छह जिले कोरोना से सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं। इसके साथ रांची में सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन के मरीज हर दिन मिल रहे हैं। झारखंड में आज विशेष जांच अभियान। झारखंड में कोरोना संक्रमितों की पहचान के लिए गुरुवार को पूरे राज्य में चलाए जाने वाले विशेष अभियान से संक्रमित मरीजों की संख्या में बड़ा उछाल देखने को मिल सकता है। बता दें, 22 अप्रैल को राज्य में संभावित मरीजों की रैपिड एंटीजन टेस्ट से कोरोना की जांच की जाएगी और इसके लिए सवा लाख लोगों की जांच का लक्ष्य रखा गया है। जाहिर है, जब बड़े पैमाने पर जांच होंगे तो परिणाम भी उसी के सापेक्ष आएंगे।
बैंकों में भी आज से lockdown 10 बजे से 2 बजे तक ही खुलेगा। झारखंड में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए बैंकों ने अपने कामकाज की अवधि और क्षमता में कमी की है। बता दें, बैंकों में अब आधी क्षमता के साथ काम करेंगे और कामकाज की अवधि सुबह 10 से दोपहर 2 बजे तक होगी। फिलहाल यह व्यवस्था 22 से 30 अप्रैल तक प्रभावी रहेगी। 30 अप्रैल को समीक्षा के बाद आगे का निर्णय लिया जाएगा। झारखंड राज्य स्तरीय बैंकर समिति की ओर से इस बाबत दिशा निर्देश जारी किया गया है। मुख्यमंत्री के निर्देश पर अस्पतालों में बढ़े 1824 ऑक्सीजन वाले बेड। झारखंड में कोरोना पर प्रभावी नियंत्रण के लिए 1824 नए ऑक्सीजन युक्त बेड की उपलब्धता सुनिश्चित की गई है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant soren के निर्देश के बाद इस दिशा में तत्परता से कार्रवाई की गई। बीते 15 अप्रैल को मुख्यमंत्री hemant soren ने समीक्षा के बाद मरीजों को बेहतर उपचार के लिए बेड की उपलब्धता बढ़ाने का निर्देश दिया था। बता दें, मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद राज्य के सभी जिलों में न्यूनतम 50 अतिरिक्त ऑक्सीजन युक्त बेड की उपलब्धता सुनिश्चित कर दी गई है। यात्रियों के लिए चलेंगे ऑटो। झारखंड प्रदेश डीजल ऑटो चालक महासंघ ने 22 अप्रैल से 29 अप्रैल तक चलने वाले स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का स्वागत किया है। महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष दिनेश सोनी ने कहा कि मिनी लॉकडाउन के दौरान सभी ऑटो चालक मालिकों से आग्रह है कि बस, ट्रेन व प्लेन से आने वाले यात्रियों को कोविड गाइडलाइन का पालन करते हुए ऑटो का परिचालन करें। इस दौरान अपने ऑटो को सैनिटाइज करते रहें। लॉकडाउन की खबर से आलू पाँच रुपया तक महंगा। आंशिक लॉकडाउन में सबसे अधिक असर आलू के भाव पर पड़ा है। बता दें, उन्नीस एवं 20 अप्रैल को ग्यारह रुपये किलो बिकने वाला सफ़ेद आलू अचानक 21 अप्रैल को 15 से 16 रुपये तक पहुंच गया। वहीं रात भर में आलू की कीमत चार से पाँच रुपये बढ़ गई। बता दें, पहले मंडी में आलू का थोक मूल्य 950 से एक हज़ार रुपये क्विंटल था। अब थोक कीमत में करीब सौ रुपये क्विंटल की बढ़ोतरी हो गई है। झारखंड में पाँच हज़ार इकतालीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से दो सौ छः, चतरा एक सौ सत्तर, देवघर एक सौ इकसठ, धनबाद दो सौ बावन, दुमका पचासी, पूर्वी सिंहभूम सात सौ अठारह, गढ़वा छियासी, गिरिडीह उनहत्तर, गोड्डा अठहत्तर, गुमला एक सौ पाँच, हजारीबाग एक सौ पंचानवे, जामताड़ा सड़सठ, खूंटी एक सौ उनसठ, कोडरमा तीन सौ छब्बीस, लातेहार अठासी, लोहरदगा सतासी, पाकुड़ पंद्रह, पलामू एक सौ बत्तीस, रामगढ़ दो सौ इकतीस, रांची तेरह सौ इकसठ, साहेबगंज चौरानवे, सरायकेला अंठावन, सिमडेगा सैंतालीस, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ इक्यावन मरीज मिले हैं। झारखंड में कोरोना से बासठ की मौत हुई है, जो रांची से 22, पूर्वी सिंहभूम ग्यारह, धनबाद पाँच, पश्चिमी सिंहभूम तथा रामगढ़ से चार चार, कोडरमा साहेबगंज में तीन तीन, दुमका व गोड्डा में दो दो, चतरा देवघर गढ़वा खूंटी लोहरदगा पलामू में एक एक मरीज की मौत हुई है। बता दें, झारखंड में कुल मौत की संख्या सोलह सौ नौ है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पैंतीस हजार आठ सौ छब्बीस है।
भारत में तीन लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ बावन नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख चौरासी हज़ार छः सौ बहत्तर है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या बाईस लाख चौरासी हज़ार दो सौ अड़तालीस है। भारत में एक लाख उनासी हज़ार चार सौ सात मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में तेईस सौ इकतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। कक्षा नौवीं से बारहवीं के सामान्य वर्ग के छात्र छात्राओं को मिलेगी छात्रवृत्ति। राज्य में नौवीं से बारहवीं तक पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के बावन हज़ार दो सौ नवासी छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति दी जाएगी। बता दें, सामान्य वर्ग के छात्र छात्राओं को यह छात्रवृत्ति पहली बार दी जा रही मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के तहत शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए दी जाएगी। नौवीं दसवीं के छात्र छात्राओं को जहां डेढ़ सौ रुपये महीने की दर से दस महीने के लिए पंद्रह सौ रुपये छात्रवृत्ति दी जाएगी, वहीं ग्यारहवीं बारहवीं के सामान्य वर्ग के छात्र छात्राओं को दो सौ तीस रुपये महीने के हिसाब से दस महीने का तेईस सौ रुपये दिए जाएंगे। पुलिस एसोसिएशन ने सीएम से मांगा पचास लाख का बीमा। झारखंड पुलिस एसोसिएशन व झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन ने राज्य सरकार से कोरोना ड्यूटी में लगे पुलिसकर्मियों को पचास लाख का बीमा देने की मांग की है। इस संबंध में पुलिस के दोनों एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है। झारखंड पुलिस एसोसिएशन के अध्यक्ष योगेंद्र सिंह ने मुख्यमंत्री को लिखे पत्रों में मांग की है कि पुलिसकर्मियों को पचास लाख का बीमा दिया जाए। साथ ही यदि कोई पुलिसकर्मी कोरोना संक्रमण से मरता है तो उसे शहीद के समान सुविधा दी जाए। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह लॉकडाउन के लिए तीन हजार जवान तैनात। राज्य सरकार की ओर से 22 अप्रैल से स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का अनुपालन कराने के लिए रांची पुलिस ने तैयारी कर ली है। बता दें, जिले भर में अतिरिक्त तीन हजार जवानों की तैनाती की गई है, जबकि मजिस्ट्रेट भी लगाए गए हैं। जिला बल के अलावा जैप जवानों की भी प्रतिनियुक्ति की गई है। बता दें, रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने बताया, स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का अनुपालन कराने के लिए पुलिस ने कमर कस ली है। इसका उल्लंघन करने वालों से सख्त से निपटा जाएगा। राज्य के इकहत्तर निजी अस्पतालों में बांटे गए पाँच सौ रेमडेसिविर। राज्य के निजी अस्पतालों व दवा दुकानों को बुधवार को रेमडेसिविर इंजेक्शन व फेविपिरावीर दवा की आपूर्ति की गई। जानकारी के अनुसार लगभग 500 वायल रेमडेसिविर इंजेक्शन राज्य के इकहत्तर निजी अस्पतालों में बांटे गए हैं, जबकि इकसठ दवा दुकानों को फेविपिरावीर दवा उपलब्ध कराई गई है। बता दें, उससे राहत की बात यह है कि दुकानों में अब फेविपिरावीर की उपलब्धता कंपनी की ओर से भी सुनिश्चित करा दी गई है। झारखंड में सात हजार टन ऑक्सीजन, जरूरत पड़ी तो और मंगवाएंगे स्वास्थ्य मंत्री। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि वर्तमान में राज्य में सात हजार टन ऑक्सीजन उपलब्ध है और आवश्यकता पड़ी तो और मंगाई जाएगी, लेकिन लोगों को संयम और धैर्य से काम लेना आवश्यक है, क्योंकि राज्य सरकार मुख्यमंत्री hemant soren के नेतृत्व में चिकित्सा की हर सुविधा देने को तैयार है और इसके लिए सभी प्रयास किए जा रहे हैं। बता दें, जमशेदपुर में उन्होंने बातचीत करते हुए बताया कि निजी अस्पतालों सहित सरकारी अस्पतालों में बेड बढ़ाए जा रहे हैं।
हज हाउस को कोविड अस्पताल में बदलने का प्रस्ताव। हज कमेटी के चेयरमैन और जामताड़ा के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने रांची स्थित हज हाउस को ओपीडी या कोविड अस्पताल में बदलने का प्रस्ताव दिया है। बता दें, इरफान अंसारी ने यह प्रस्ताव मुख्यमंत्री hemant soren को दिया है। उन्होंने बताया, हज हाउस में 250 लोगों के ठहरने की व्यवस्था है। आपात स्थिति में सरकार इसका उपयोग करे। एक अप्रैल से नया सत्र ऑनलाइन शुरू, नौवीं व ग्यारहवीं के बच्चों के भविष्य पर सवाल। राज्य के कक्षा नौवीं व ग्यारहवीं के करीब सात लाख पचास हजार छात्र छात्राएं असमंजस में हैं। बता दें, उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि वे क्या करें और कैसे पढ़ें। एक अप्रैल से नया सत्र ऑनलाइन शुरू हो गया है, लेकिन इन दोनों कक्षाओं के छात्र छात्राओं की वार्षिक परीक्षा नहीं हुई है। शिक्षक कक्षा आठवीं से नौवीं में गए छात्रों की ऑनलाइन पढ़ाई शुरू कर दिए हैं, लेकिन नए सत्र में कक्षा दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई शुरू नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि नौवीं के छात्र दसवीं व ग्यारहवीं के बारहवीं में नहीं गए हैं। बता दें, राज्य भर में नौवीं के करीब चार लाख तीस हजार, वहीं ग्यारहवीं में तीन लाख बीस हजार विद्यार्थी परीक्षा में शामिल होते हैं। सीएम हेमंत ने राज्यवासियों को दी रामनवमी की बधाई। राजधानी रांची में रामनवमी का त्यौहार पूरे हर्षोल्लास से मनाया गया। बता दें, कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने के लिए राज्य सरकार की ओर से तय किए गाइडलाइन का अनुपालन करते हुए प्रभु राम के जन्म पर लोग अपने अपने घरों में पूजा पाठ कर रहे हैं। मंदिर में विधि विधान से आयोजन हो रहे हैं। वहीं बाहरी लोगों को प्रवेश नहीं दिया गया है। रामनवमी के अवसर पर झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने समस्त राज्य और देशवासियों को रामनवमी की शुभकामनाएं दी है। पारा शिक्षकों ने की 50 लाख का बीमा कराने की मांग। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के जिला अध्यक्ष शकील ने उपायुक्त को पत्र लिखकर कोरोना ड्यूटी में लगाए जा रहे पारा शिक्षकों के लिए 50 लाख का बीमा कराने की मांग की है। उन्होंने कहा कि इस संकट की घड़ी में रांची जिला के पारा शिक्षक संघ भी जिला प्रशासन के साथ खड़ा है, लेकिन उनकी सुरक्षा का दायित्व तो सरकार को लेनी ही चाहिए। पारा शिक्षकों को विभिन्न अस्पतालों, विभिन्न स्थानों पर मजिस्ट्रेट के रूप में प्रतिनियुक्त किया जा रहा है। सिस्टम मरा इसलिए लोग मर रहे, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश ने कोरोना संक्रमण को लेकर कहा कि हेमंत सरकार की कुव्यवस्था के कारण कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। इस राज्य में लोग भगवान भरोसे जीने को मजबूर हैं। बुधवार को प्रेस वार्ता में उन्होंने कहा कि सदर अस्पताल और रिम्स के निरीक्षण के दौरान सरकार की अव्यवस्था साफ साफ देखने को मिला। दवाई ऑक्सीजन के अभाव में कराहते हुए लोगों को देखा। मरीजों को बेड, चिकित्सा सलाह का अभाव और भूख से बिलखते हुए देखा। कुछ मरीजों को बेड तो मिला है, लेकिन केयर टेकर का भारी अभाव दिखा। निजी अस्पतालों में गंभीर मरीजों को भी नहीं मिल रही जगह, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने बुधवार को मुख्यमंत्री के नाम एक ट्वीट किया है। मरांडी ने कहा कि रांची के बड़े नामचीन प्राइवेट अस्पतालों में जरूरतमंदों, बेसहारा गंभीर मरीजों को भी जगह नहीं मिल रही है।
लेकिन साधारण मरीजों को जगह दी जा रही है। ऐसा लगता है कि ज़रूरत नहीं बल्कि मोह देखकर इन अस्पतालों में लोगों को जगह दी जा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें lockdown पर अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। Thank you.